जैक 2017 से अब तक फॉर्म के नाम पर ले चुका है 70 करोड़ रुपए से ज़्यादा की राशि। छः साल से लिए जा रहे हैं ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन व परीक्षा फॉर्म शुल्क। हेलो फ्रेंड्स, आप सभी का अपने HDS TUTORIAL पर स्वागत है। तो आज हम लोग आज का न्यूज़ देखेंगे। आज है 18 अक्टूबर 2022 और इस न्यूज़ का पढ़ना चाहते हैं तो नीचे डिस्क्रिप्शन में चेक कीजिएगा, वहाँ पर मैं लिंक दे दूंगा, वहाँ से आप इसे पढ़ सकते हैं। तो कल मैंने एक वीडियो अपलोड किया था जिसमें आप लोगों को बताया था कि जैक सौ सौ रुपये छात्रों से वसूली कर रहा है और स्कूलों में भी अलग अलग चार्ज किया जा रहा है क्लास नाइन का रजिस्ट्रेशन के लिए, क्लास टेंथ और ट्वेल्थ का एग्ज़ाम फॉर्म के लिए। तो उसी के रिगार्डिंग आज का न्यूज़ मैं आप लोगों को पढ़कर सुना रहा हूँ। देखिए, 2017 से अब तक जैक, ठीक है, jac board Jharkhand academic council लगभग 70 करोड़ रुपये ज़्यादा शुल्क लिया है छात्रों से, ठीक है, मतलब 70 करोड़ रुपये एक्स्ट्रा लिया गया है। तो यहाँ पर हम लोग न्यूज़ को पढ़ने वाले हैं। इससे पहले मैं आपको ये बता दूं कि फिक्स से है, जैसे कि यहाँ पर देखिए क्लास टेंथ का, क्लास टेंथ का 690 रुपये जैक के तरफ से चार्ज किया जा रहा है, ठीक है, लेकिन ये भी एक्स्ट्रा ही लिया जा रहा है जैक के तरफ से, और हो सकता है आपके स्कूल में इससे ज़्यादा लिया गया हो या इतना ही लिया गया हो, वो अलग चीज़ है। और यहाँ पर देखिए ट्वेल्थ क्लास में लगभग आपका लगभग पड़ जाएगा 960 रुपया, तो 960 रुपया जैक ले रहा है, ठीक है, इस बार बढ़ा हुआ है रेट, मतलब जो चार्ज है वो बढ़ा हुआ है। और आपके स्कूल में कॉलेज में कितना लिया गया है वो अलग मैटर है, ठीक है। तो स्कूल में कितना लिया गया है सब उस पर एक अलग से वीडियो में बनाऊंगा, इसलिए नीचे आप कमेंट कर दीजिएगा, आप जिस भी क्लास में हैं क्लास मेंशन करके आपका कितना लगा चार्ज, रजिस्ट्रेशन हो या फिर एग्जाम फी हो, कितना लगा नीचे कमेंट करके जरूर बताइएगा। तो चलिए आज का न्यूज़ हम लोग देखते हैं कि कैसे JAC online registration online exam form के नाम पर लगभग 70 करोड़ रुपये एक्स्ट्रा ले चुका है छात्रों से लगभग 6 साल में, ठीक है, सिर्फ 6 साल में। तो चलिए हम लोग इस न्यूज़ को पढ़ते हैं। तो देखिए आज है 18 अक्टूबर 2022, 18 अक्टूबर 2022 का न्यूज़ मैं आप लोगों को पढ़ के सुना रहा हूँ हिंदुस्तान न्यूज़पेपर का। देखिए जैक 2017 से अब तक फॉर्म के नाम पर ले चुका है 70 करोड़ रुपये से ज़्यादा की राशि। 6 साल से लिए जा रहे ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन व परीक्षा फॉर्म शुल्क। तो चलिए हम लोग इसको पढ़ते हैं। यहाँ पर देखिए, रांची हिंदुस्तान ब्यूरो, झारखंड में पिछले 6 साल से ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन फॉर्म और परीक्षा फॉर्म के लिए शुल्क लिए जा रहे हैं। 2017 से पहले ये प्रक्रिया ऑफलाइन होती थी, तो पंजीयन फॉर्म और परीक्षा फॉर्म के शुल्क निर्धारित थे। ऑनलाइन प्रक्रिया शुरू होने के बाद भी इसके शुल्क की वसूली छात्र छात्राओं से जारी रही। 2017 से 2022 तक के आंकड़ों को देखें तो अब तक झारखंड एकेडमिक काउंसिल जैक ने ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन फॉर्म व परीक्षा फॉर्म के नाम पर 70 करोड़ रुपये से ज़्यादा की राशि ले चुका है। हर साल जहां नौवीं और ग्यारहवीं के छात्र छात्राओं का रजिस्ट्रेशन होता है, वहीं दसवीं बारहवीं के छात्रों के परीक्षा फॉर्म भरे जाते हैं। झारखंड के सरकारी स्कूलों में औसतन नौवीं में करीब चार दशमलव पाँच जीरो लाख, दसवीं में चार लाख, ग्यारहवीं में तीन दशमलव पाँच जीरो लाख और बारहवीं में तीन लाख छात्र छात्रा रहते हैं। इस आधार पर हर साल नौवीं और ग्यारहवीं के आठ लाख छात्र छात्राओं का रजिस्ट्रेशन होता है। पहले ऑनलाइन प्रक्रिया शुरू होने के समय से अस्सी रुपये फॉर्म के लिए जा रहे थे, लेकिन 2022 से इसमें बढ़ोतरी कर सौ रुपये कर दिए गए हैं। यही व्यवस्था दसवीं व बारहवीं के ऑनलाइन परीक्षा फॉर्म में भी की गई है। इस साल सौ सौ रुपये छात्रों से लिए गए। परीक्षार्थियों ने फॉर्म फीस के साथ साथ अन्य शुल्क की राशि जमा भी कर दी है। आगे देखिए, यहाँ पर पिछले वर्ष की तुलना में इस साल बढ़ोतरी। मैट्रिक और इंटरमीडिएट के परीक्षा फॉर्म भरने में पहले साल की तुलना में इस साल राशि में बढ़ोतरी की गई है। मैट्रिक में कुल पचहत्तर रुपये जबकि इंटरमीडिएट में 130 रुपये की बढ़ोतरी की गई है। मैट्रिक में 2021 में 615 रुपये लगते थे, लेकिन इस साल 690 रुपये लग रहे हैं। वहीं इंटरमीडिएट में इंटरमीडिएट में भी 830 रुपये लगते थे, लेकिन इस साल 960 रुपये शुल्क लग रहे हैं। इनके ऑनलाइन परीक्षा फॉर्म अस्सी रुपये से बढ़कर सौ रुपये कर दिए गए हैं। वहीं अन्य मदों की राशि में भी बढ़ोतरी की गई है। नौवीं ग्यारहवीं के रजिस्ट्रेशन फॉर्म, रजिस्ट्रेशन शुल्क और परीक्षा शुल्क में भी बढ़ोतरी की गई है। इसमें साठ रुपये की बढ़ोतरी हुई है। तो यही है टोटल न्यूज। यहाँ पर कुछ इंपॉर्टेंट नोट्स है, इसको हम लोग देख लेते हैं। देखिए, परीक्षा शुल्क, miscellaneous marksheet, local levy, provisional के लिए लिए जाते हैं छात्रों से शुल्क। दूसरा पॉइंट है, मैट्रिक व इंटर परीक्षा फॉर्म भरने की राशि में भी की गई बढ़ोतरी। मैट्रिक में पचहत्तर और इंटर में 130 बढ़े। आगे देखिए, तीसरा, कक्षा नौवीं से लेकर ग्यारहवीं तक में रजिस्ट्रेशन से लेकर फॉर्म भरने तक की राशि भी बढ़ी और यहाँ पर कितना कितना रुपये लिया जाता है उसको दिया हुआ है। तो इसको देखिए, मैट्रिक 2023 परीक्षा के लिए शुल्क कहाँ कहाँ कितना कितना लिया गया है। परीक्षा फॉर्म फीस एक सौ रुपये, परीक्षा शुल्क डेढ़ सौ रुपये, लोकल लेवी दो सौ दस रुपये, मार्कशीट फीस एक सौ रुपये, मिसलेनियस फीस तीस रुपये, फिर प्रोविजनल या माइग्रेशन सौ रुपये। उसके बाद इधर देखिए इंटरमीडिएट के लिए भी दिया गया है, इंटरमीडिएट यानी कि बारहवीं कक्षा 2023 परीक्षा के लिए परीक्षा फॉर्म फीस सौ रुपये, परीक्षा शुल्क एक सौ पचास रुपये, प्रोविजनल सर्टिफिकेट सौ रुपये, मार्कशीट व माइग्रेशन फीस सौ रुपये, लोकल लेवी दो सौ अस्सी रुपये और मिसलेनियस फीस तीस रुपये। तो इस तरीके से टोटल मैट्रिक में छः सौ नब्बे रुपये लग रहा है और वहीं पर इंटर में देखें तो नौ सौ साठ रुपया भी लग रहा है। यहाँ पर जब आप इसको कैलकुलेट कीजिएगा तो इसको भी ध्यान दीजिएगा कि मार्कशीट का सौ रुपया, उसके बाद माइग्रेशन का अलग से सौ रुपया लग रहा है, ठीक है। तो यहाँ पर टोटल सबको आप ऐड कीजिएगा तो नौ सौ साठ रुपया लगेगा। तो यही है आज का न्यूज। आप लोगों को क्या लगता है कि फीस को बढ़ाना चाहिए या नहीं चाहिए, बढ़ाना सही है या गलत है, कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। और आपको कितना देना पड़ा अपना रजिस्ट्रेशन या फिर एग्ज़ाम फॉर्म भरने में, नीचे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। उस पर भी मैं एक, एक अलग से आज शाम को वीडियो लाऊंगा कि कितना डिफरेंस है, सब जगह अलग अलग लिया जा रहा है, ठीक है। तो उस पर एक अलग से वीडियो में बनाऊंगा। आज के लिए इतना ही। वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा और बेल आइकन ऑल पर जरूर क्लिक कीजिएगा ताकि इस तरीके का वीडियो मैं जब भी अपलोड करूं आप तक नोटिफिकेशन पहुंच जाए। Thank you for watching my video, have a good day.